एक सेना का जवान धूप में 50 डिग्री सेल्सियस के तापमान में धूप में बैठते हैं वहां, और उनके माता पिता का इकलौता बेटा होने के बावजूद भी अपने बॉर्डर पे भेजते हैं अपने बेटा को कि मेरा बेटा देश के लिए नाम करेगा, नाम रोशन करेगा। माइनस में 40 डिग्री सेल्सियस तापमान में सियाचिन ग्लेशियर में वहां जाकर के तापमान में उस कपकपाती हुई ठंड में वहां जाकर के सेना का जो जवान होता है वो रक्षा करता है देश के बॉर्डर पे, ताकि हमारा देश का नेता, देश की पुलिस, देश की जनता एकदम सुरक्षित रहे, अपने घर में रहे, अपने बाल बच्चा के साथ, अपने परिवार के साथ रहे। लेकिन वहां से आने के बाद अपने परिवार के साथ छुट्टियां बिताने के लिए जो जवान सब जवान आते हैं उनके प-, उनके साथ पुलिस के द्वारा ये जो रवैया किया जाता है वो बिल्कुल ही निंदनीय है। इसकी हम बिल्कुल घोर निंदा करते हैं। ये बहुत ही गलत स्टेप है बिहार पुलिस का। कुछ दिन पहले जो हुई थी घटना, लगभग एक महीने पहले की जो घटना है, नीतीश कुमार जी जो, अ, एक किसान के अंग्रेजी बोलने पर जो, अ, सवाल खड़ा किए थे वो भी एकदम निंदनीय है। लाल बहादुर शास्त्री देश के दूसरे प्रधानमंत्री हैं जो कि जय जवान जय किसान का नारा दिया था ताकि देश की सेना और देश के किसान आगे बढ़ सके और उनका मनोबल बढ़ सके। लेकिन यहाँ मनोबल गिराने का काम हो रहा है सरकार के द्वारा भी और सरकार के जो पुलिस है, पुलिस प्रशासन के द्वारा भी। ये बिल्कुल ही घोर निंदनीय है, इनकी हम निंदा करते हैं।
इस तरह की जो घटना हुई है रक्सौल में, इस पे क्या कहना चाहेंगे?
अ, जी नमस्कार सर। अ, जैसा कि अ, मैं एक 2013 से लेके चौदह पंद्रह सेशन में जो है एनसीसी का सीनियर था, और उसमें हम लोगों को जो शिक्षा दी जाती है, देशभक्ति की भावना जो है, ये यह बात बताती है क्या कि एक देश का जो सेना का जो योगदान होता है देश के प्रति, उसका आ, मतलब मुकाबला कोई नहीं करता है सर, और नहीं कर सकता है। उसके पूरे परिवार का जितना योगदान रहता है उसका मुकाबला कोई नहीं कर सकता है। ये घटना काफ़ी निंदनीय है, मैं इसका आ, आ, खुले दिल से आ, निंदा करता हूँ। यही करना चाहेंगे कि उस पर जो है ऐसा आगे की घटना ना हो।
रक्सौल के जो धरती के जवान जो थे, जा रहे थे अपने पत्नी की, अ, उनकी पत्नी की परीक्षा थी, उसको लेके जा रहे थे एग्जाम दिलवाने। बस थोड़ी सी घटना थी जो कि सुलझ, सुलझ सकती थी पुलिस की सूझबूझ से। अ, थोड़ा सा साइड मिरर से टकरा गए थे व्यक्ति, तो वहाँ पे लोग जमा हो गए। जमा होने के बाद थोड़ा सा माहौल बना, बातचीत चल रही थी, उतना में ही रक्सौल थाना के जो, अ, एसआई थे जितेंद्र कुमार, वो पहुंचे। उनके द्वारा जो किया गया वो बेहद ही निंदनीय है, बिल्कुल ही निंदनीय है।
क्या एमएलए का बेटा अगर रहता, अगर उसका कोई मिरर टकरा जाता, क्या उसी पर भी सेम कार्रवाई होता? मैं ये पूछना चाहूँगा बिहार पुलिस से।
बिल्कुल बिल्कुल
बिल्कुल नहीं होता। और न इतिहास गवाह है, इतिहास पलट के देख लिया जाए, एमएलए का बेटा, मंत्री का बेटा या बड़े-बड़े अफसरों का बेटा, देख लीजिए एसी में बैठे रहते हैं, एसी में, कूलर में, गाड़ी में चलते हैं। देश के एक सेना के प्रति इतनी कठोरता, और ये देख लीजिए देश का लाल कहा जाता है सेना। जब एक सेना जब भर्ती होता है, उसकी माँ बहुत कलेजे पे पत्थर रख के भेजती है कि मेरा एक बेटा है, मेरा एक बेटा ही नहीं है, ये पूरे देश का बेटा है, जाएगा देश की सेवा करेगा, वहां जा करके करता है।
बिल्कुल।
उसके घर में एक छोटा सा झोपड़ी रहता है, पानी टपकता है, एक एक शाम खाती है तो दूसरे शाम के लिए तरसती है, लेकिन फिर भी अपने बेटा को भेजती है कि मेरा बेटा देश की रक्षा करेगा, देश का बेटा है, ये मेरा बेटा नहीं है, ये देश का बेटा है। लेकिन उसी देश के बेटा के साथ ऐसा ये जो रवैया हो रहा है, ये एक आतंक है, ये घटना नहीं है, ये एक आतंक है, पुलिस के द्वारा एक आतंक है और इस आतंक को बहुत जल्द रोकना चाहिए। और बिहार सरकार को और बिहार पुलिस के जितने भी बड़े अधिकारी हैं उनको इस घटना का संज्ञान लेते हुए उन पर कार्रवाई करना चाहिए। आगे आगे जो एसआई शायद जितेंद्र कुमार है एसआई, वहाँ के रक्सौल थाना के, वही जो है इस घटना को अंजाम दिया, मारपीट किया है। और मारपीट ही नहीं, देश के बेटा के साथ गाली गलौज तक, माँ बहन तक किया गया है। इतना ही नहीं, इतना तक किया गया और उसका कॉर्नर पकड़ करके घसीट के ले ले जाया गया, जबकि वहां पर उनकी पत्नी, उनके परिवार के लोग गुहार लगा रहे थे, सर छोड़ दीजिए, ये देश का जवान है, ये एक आर्मी का जवान है, ये हम लोग को परीक्षा दिलवाने जा रहे थे, थोड़ा सा उनके हाथ में या जो भी है शरीर में टच हो गया, साइड मिरर था उसमें टच हो गया, छोड़ दीजिए सर, हम लोग को जाने दीजिए सर, लेकिन फिर भी उनकी बात को नहीं सुना गया।
कुछ लोगों को छोड़कर अधिकतर ऐसे बिहार के पुलिस हैं, बिहार के कांस्टेबल हैं जो यहां पे भर्ती होके और केवल और केवल दलाली का काम करते हैं।
जितना भी पुलिस को देखते हैं, रास्ते में देखते हैं, 112 जो चलाई गई है बिहार सरकार माननीय मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा जो 112 जो पुलिस की गाड़ी चलवाई गई है, वहां पे उनका काम है घटना स्थल पे 10 मिनट पहुंचना, लेकिन देखते रहते हैं कि उन गाड़ी वाले को रोक लेना या बिना हेमलेट वाले को रोक लेना, 520 रुपया या 200 रुपया लेकर के छोड़ देना। हम लोग आंख से देखे हुए हैं पुलिस को ऐसा करते हुए। एक कांस्टेबल बैठा लेते हैं, एक छो, छोटा सा दरोगा बैठा लेते हैं, गाड़ी में गश्ती करने के चल निकल पड़ते हैं, हजार पाँच सौ रुपया पॉकेट में आया, देश को बेचने का काम करते हैं ये लोग।
बिल्कुल बिल्कुल। और एक आर्मी का जवान, एक देश का बेटा ऐसा कभी नहीं कर सकता है, किसी कीमत पे वो नहीं कर सकता है। लेकिन 100-200 पर बिकने वाले इंसान और वो एक देश के बेटा के साथ इस तरह का व्यवहार करता है, ये कतई उचित नहीं है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद अपनी बात रखने के लिए। बाकी आप सबों का क्या राय है बिहार पुलिस को लेकर, बिहार की पुलिस या व्यवस्था को लेकर, और एक देश के बेटा के साथ जो ये अन्याय हुआ है इसको लेकर क्या राय है, हमें जरूर बताइएगा। मैं फिर मिलता हूं, तब तक के लिए जय हिंद।